मैं खुशिरो आपका स्वागित करती हूँ आख बर्बानी कॉसिब में फुक्रे इंसान की बाते जिया सुनके काफे ज़दा हसी और उसी दोरान ही जिया शंकर ने जो है अपने दोस्तों को या विनाश, फलक, जदादिद को जो है फुक्रे इंसान की बाते बहुत ही गरव से बताई है जहां पर फुक्रे इंसान कल रात को डिनर ड्यूटी बर्तन की ड्यूटी कर रहे थे और वैसी पीछे भी बोलते हुए नज़राय की यार बर्तन धोना बहुत ही बड़ा काम है कुकिंग करना बहुत ही बड़ा काम है और स्पेशली जब अकेला कोई करता है न तो सच में फट जाती है और मतलब कि बैक की ना ऐसी तैसी हो जाती है रात को मैं अकेला बरतन धो रहा था और मेरी ना मतलब कि मुझे इतना ज़ा थकावट जाके मैं सो गया बस इसलिए मैं रात के डिनर के बरतन लिये हुए है और फिर उसके बाद जो है बोलते है जिया को काफी टाइम के बाद बोलते है जिया को कि यार मुझे अभी समझ में आ गया है मैं जब भी देखूँगा ना किसी को कोई गाड़ी धो रहा है तब मैं सल्यूट मारूँगा तब कोई मैं खाना बना रहा है तब मैं सल्यूट मारूँगा मम्मी अगर खाना बना रही है तब मैं मम्मी को सल्यूट मारूँगा मम्मी सल्यूट है बरतन धोरत है सल्यूट हो बनागी वो सल्यूट के काबिल है जो लोग ये सब चीज़े काम करते हैं यही सब चीज़े जो है बहुत ही फनी तरीके से बताती हुई जिया विनाश जदादिद फलक को बताती है जहांपर उख काफे जदा हसती है हाला कि सही बात है बहुत सारे लोगों को जैसे कि स्पेशली लड़के उनको फील नहीं होता है कि मम्मी लोग कितना ज़दा महनत करती है किचिन में इसलिए तो किचिन के जीनी बोला जाता है पर उन्होंने कभी वो काम करके नहीं देखा होता पर ये चीज़ अभी अभिशेक को पता चल गई है कि कितना बैक दर्द होता है बरतंद होते वक्त कितना बैक दर्द होता है खाना बनाते वक्त खड़े रहना इतनी ती देर सब चिदे हातवाद चलाते रहना हलाकि इस प्यार के लिए इस वीडियो के लिए अपनी मम्मा को थैंक्स जरूर बोलिए मॉम थैंक्स करके कमेंट जरूर कीजिए इसी के साथ मैं ले तिन जाज़त नमस्षिकार